प्यारे बच्चों नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत PKT Educational Update चैनल पर। और स्टूडेंट एग्जाम से रिलेटेड रियल फैक्ट न्यूज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा। क्लास टेंथ के सभी सब्जेक्ट के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और साथ ही मॉडल क्वेश्चन पेपर जो एमपी बोर्ड की तरफ से दिया उसका सॉल्यूशन भी मैंने अपने इस चैनल पर प्रोवाइड करा दिया है। आप लोग नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक देख सकते हैं और पूरे जरूर वीडियो देखिएगा। कॉपी में कैसे लिखना है, एमपी बोर्ड में कॉपी कैसे चेक होती है, नाइन्टी परसेंट से ऊपर कैसे बनाए, इस पर भी वीडियो बनाए हैं। आप जरूर एक बार वहां विजिट करिएगा, बहुत काम के वीडियो हैं, देखिएगा जरूर और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करिएगा और लाइक भी। तो स्टूडेंट्स मैं आपको बता दूं कि आपके जो इस साल दो हज़ार बाईस के एग्जाम होने जा रहे हैं उसमें भी बेस्ट ऑफ फाइव सिस्टम रहेगा। पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा क्योंकि बेस्ट ऑफ फाइव है जरूर, पर इसमें ये गलती मत करिएगा, नहीं तो ज़िंदगी भर आप सभी को पछताना पड़ सकता है। क्या है वो गलती, वो यहाँ मैं बता रहा हूँ, तो बिना स्किप किए पूरे वीडियो को ध्यान से सुनिएगा, देखिएगा। तो पिछले साल ही एमपी गवर्नमेंट ने स्टूडेंट डिसाइड किया था कि बेस्ट ऑफ फाइव सिस्टम अब हटा दिया जाएगा। बेस्ट ऑफ फाइव होता क्या है, आपके टोटल छः सब्जेक्ट हैं कक्षा 10वीं में और इसमें से किन्हीं पांच सब्जेक्ट को जोड़कर आपका रिजल्ट बनाया जाएगा। मतलब एक सब्जेक्ट में आपके कम नंबर आते हैं या आप फेल होते हैं तो उस सब्जेक्ट को हटा दिया जाएगा और पांच सब्जेक्ट में से ही आपका रिजल्ट बनाया जाएगा, उसी में से आपको सप्लीमेंट्री दी जाएगी यदि आप किसी में फेल होते हैं तो। ऐसा सब्जेक्ट जिसमें सबसे कम नंबर आपके आए हैं उसको हटा दिया जाता है, या फेल भी हुए हैं तो आपके रिजल्ट पर फर्क नहीं पड़ेगा। पांच सब्जेक्ट में आप पास हैं तो आपको पास घोषित कर दिया जाएगा, परसेंटेज आपके बन जाएंगे। परंतु यहाँ दिक्कत ये हो रही है कि इसको हटाने का विचार इसलिए किया गया क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स मैथ्स और साइंस और इंग्लिश में फेल हो रहे हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। आगे आपके करियर पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि आपकी जो मार्कशीट है सभी सब्जेक्ट में आपका पास होना ज़रूरी है। जब रिजल्ट बनेगा तो जिस सब्जेक्ट में आपके कम नंबर होंगे उसको हटा दिया जाएगा, ऑटोमेटिक हैश वहाँ पर एमपी बोर्ड के द्वारा लगा दिया जाएगा और बाकी जो ज़्यादा जिसमें नंबर आए आपके सब्जेक्ट में उसको जोड़कर आपका रिजल्ट बना दिया जाएगा। वो पैटर्न ठीक है, बट उसमें यदि आप किसी सब्जेक्ट में फेल होते हैं और बाद में आप जब अपने करियर में आगे इस मार्कशीट को यूज़ करेंगे, अप्लाई करेंगे, क्योंकि 10वीं की मार्कशीट हर जगह डेट ऑफ बर्थ के लिए लगती है और कई जगह नौकरी के लिए भी यूज़ की जाती है, तो वहाँ पर आप अपनी मार्कशीट बताएंगे तो बहुत बैड इफेक्ट पड़ने वाला है। खासकर यदि आप मैथ्स, इंग्लिश और साइंस सब्जेक्ट में फेल हो जाते हैं तो आप कहीं के नहीं रह जाएंगे। ये आप बहुत सोच के चलिएगा कि आपको मैथ्स, साइंस और खासकर इंग्लिश ये और हिंदी जो सब्जेक्ट है इसमें पास होना बहुत ज़रूरी है। हाँ, ये आप हो सकता है कि एक बार सोशल या संस्कृत में आपके कम नंबर आए, ये करिएगा कि आप सभी सब्जेक्ट में पास हों, अच्छे नंबर लेकर आए, फिर उसमें से जो कम स्कोर है वो ऑटोमेटिकली वहाँ पर हट जाएगा, उसको ऐड नहीं किया जाएगा। पर फेल होना बहुत गलत है किसी भी सब्जेक्ट में। वहाँ पर यदि आपके जो पासिंग मार्क्स हैं उससे कम नंबर आते हैं तो वो बैड इफेक्ट रहेगा आपकी मार्कशीट के लिए। और ख़ासकर ये जो सब्जेक्ट बताएं, क्योंकि इन्हीं सब्जेक्ट से आपको आगे जो है आपका करियर बनाना है और आगे जो भी आप नौकरी में जाओगे वहाँ पर ये ज़रूर देखा जाता है, क्योंकि 10वीं बेसिक क्लास है और 10वीं बेसिक है तो वहाँ पर आपका गणित में पास होना बहुत ज़रूरी है सबसे पहले नंबर पे, दूसरा विज्ञान में और तीसरा अंग्रेजी में। ये तीन सब्जेक्ट आपके ऐसे नहीं होना चाहिए कि आप इसमें फेल हो गए उसके बाद भी आपको पास कर दिया जाएगा बेस्ट ऑफ फाइव सिस्टम से और बाद में आपको कई जगह दिक्कत होगी। तो मेरी बात आप और ध्यान से समझिएगा कि आप सभी सब्जेक्ट की अच्छी तैयारी करिए। जो आपको डिफ़िकल्ट लगता है जिसमें सोशल, संस्कृत, इनको आप थोड़ा सा कम कर सकते हैं, कम नंबर आए भी तो चलेगा। बाकी आप गणित की अच्छी तैयारी करिए, हिंदी की करिए, विज्ञान की करिए, अंग्रेजी की करिए, ये जो चारों सब्जेक्ट हैं। इसके बाद संस्कृत और सोशल की भी आप अच्छे से तैयारी करिएगा, उसमें कम नंबर आए चलेगा पर परसेंटेज जो है आपके अच्छे बनेंगे बाकी सब्जेक्ट को जोड़कर। और फेल मार्कशीट में नहीं आना चाहिए किसी भी सब्जेक्ट में लिखा हुआ, वरना वहाँ आपको आगे प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। पेपर सरल आएंगे सभी के, मैंने वीडियो बनाए इंपॉर्टेंट, आप वो ज़रूर देख लीजिएगा। आगे जो भी अपडेट आती है फिर मैं लेकर आता हूँ, चैनल से जुड़े रहिए। Thank you, thank you so much.